जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आप देख सकते हैं, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda Bharat Mandapam पहुंचे और वहां पर राष्ट्रीय अधिवेशन का शुरुआत हो गई है। और आपको बता दें कि दो दिवसीय राष्ट्रीय अधिवेशन Delhi में शुरू हो चुका है और शनिवार की सुबह यानी कि आज पार्टी के राष्ट्रीय पदाधिकारियों के साथ बैठक हुई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र
मित्रों मित्रों सात दशक के भारतीय जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी के इतिहास में हमने हर कालखंड को देखा है। हमने संघर्ष का काल देखा, हमने जब हमारी उपेक्षा की जा रही थी वो काल भी देखा, हमने वो काल भी देखा जब हम जमानत बचाने के लिए चुनाव लड़ते थे, हमने इमरजेंसी भी देखी, संघर्ष भी देखा, हमने चुनाव में जीतने की प्रक्रिया, हारने और जीतने की प्रक्रिया भी देखी। लेकिन हम सबको बहुत ही खुशी है कि पिछला पिछला दशक जो गुजरा है वो प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में उपलब्धियों भरा है, उपलब्धियों से भरा हुआ है। ये हम सब के लिए बहुत ही बहुत ही खुशी का विषय है और बहुत ही खुशी के साथ मैं आप सबके साथ शेयर करता हूं।
दो हज़ार चौदह में जहां पर भारत में स्टार्टअप की संख्या तीन सौ, चार सौ, पांच सौ हुआ करती थी, आज आपको जानकर यह खुशी होगी कि भारत में स्टार्टअप की संख्या एक लाख बीस हजार से अधिक पहुंच गई है। भारत में दुनिया के मोबाइल का जहां तक प्रश्न है, एक दशक के दौरान मोबाइल की मैन्युफैक्चरिंग केवल दस वर्षों के अंदर मोबाइल की मैन्युफैक्चरिंग में पांच गुना का इजाफा हुआ है। ऐसा इजाफा और दुनिया में कहीं देखने को आपको नहीं मिलेगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जहां तक सवाल है, उसे सुनिश्चित करने के लिए चालीस हजार, चालीस हजार ऐसे कंप्लायंसेज हैं, या तो उन्हें हटा दिया गया है या उन्हें सिंप्लीफाई कर दिया गया है, उनका सरलीकरण कर दिया गया है। इन्वायरमेंट क्लियरेंस, पर्यावरण क्लियरेंस यह लेने में छह छह सौ दिन लग जाते थे, दो दो साल, ढाई ढाई साल इन्वायरमेंट क्लियरेंस नहीं मिलता था लोगों को, सारे प्रोजेक्ट्स रुके रह जाते थे। छह जो छह सौ दिनों में मिला करते थे इन्वायरमेंट क्लियरेंसेस, अब वह पचहत्तर दिन से कम समय में अब लोगों को प्राप्त हो रहे हैं। इसलिए विकास की गति में भी तेजी आई है। मेरे साथ यू पी ए के समय एल ई डी बल्ब चार सौ रुपये में मिलता था, अब जानते हैं एल ई डी बल्ब चालीस पचास रुपए में, में मिलता है। दस गुना कीमत कम हो गई है। एल ई डी के कारण बिजली बिल में लोगों की करीब करीब बीस हजार करोड़ रुपए अब तक के बचे हैं, जो अनुमान है। साथियों, सिर्फ नारे देने से काम नहीं होता, लेकिन आजाद भारत में प्रथा चल पड़ी थी, नारे दो, लोगों को गुमराह करो।
लोगों का मत हासिल करो। राजनीति केवल सरकार बनाने के लिए नहीं की जानी चाहिए मेरे बहनों भाइयों, राजनीति की जानी चाहिए तो देश बनाने के लिए राजनीति की जानी चाहिए, समाज बनाने के लिए राजनीति की जानी चाहिए। सत्तर के दशक में मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, हमारे यहां गरीबी हटाओ के नारे रात दिन दिए जाते थे, मगर गरीबी हटी नहीं। गरीबों की संख्या लगातार बढ़ती चली गई। गरीबी के नाम पर अपनी दुकान सजाने वाले लोग अमीर होते चले गए। मगर जब एक गरीब परिवार में जन्मे मोदी जी ने प्रधानमंत्री का पद संभाला तो उन्हें पता था कि क्या करना है, और जो किया उसका परिणाम यह हुआ है कि पिछले दस वर्षों में पच्चीस करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। गरीबी के संकट से उन्हें निजात मिली है। यह मेरा आंकड़ा नहीं है, यह नीति आयोग का आंकड़ा है।
भारत के इकोनॉमी, जैसे माननीय रक्षा मंत्री जी ने कहा, भारतीय भारत के इकोनॉमी दसवीं स्थान से अभी पांचवीं स्थान पहुंच गया है और स्टेबल इकोनॉमी माना जाता है। We are considered to be the most stable economy all over the world. That is because आपको संग, आपके संज्ञान में विषय है, जापान भी, जर्मनी भी, यू के भी आज रिसेशन के ओर जा रहे हैं। जब पूरे दुनिया में रिसेशन का डर है, इंटरेस्ट रेट बहुत हाई रेट था और उससे कम करने में उनको डर लग रहा है और इसके कारण पूंजी निवेश उन देशों में से निकाल कर निकल करके बाहर आ रही है। When their economy is undergoing recession, the world is looking for economies which are growing. And who better than India under the leadership of Prime Minister Modi, which is growing at the fastest pace. So the investments which are not wanting to be in those economies, which is now going through recession, want to come to India. So that is one feature of what has been achieved in the last ten years.